हर रोज बाबा शाम को उनके पसंद का भूग लगाईए फिर देखे बाबा शाम आपके भंडार को ऐसा भंडार से भरेंगे कि आप भी समझनी पाएंगे कि बाबा शाम ने इतनी कृपा गैसे की आप सभी शाम प्रेमियों को जैस रेश शाम शाम प्रेमियों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि खाटू वाले शाम को किस चीज का भूग लगा सकते हैं सरी खाटू शाम बाबा को चढ़ाय जाने वाले सबसे मुख्य प्रसाद कच्चा दूद है या बाबा को चढ़ाय जाने वाला पहला प्रसाद ठंते या बाबा का सबसे प्रिय है इसलिए प्रयास करें कि कच्चे दूद का प्रशाद आप बाबा शाम को अवश्य चढ़ा है दुकान से खरीदे गए खीर चूर्मा के स्थान पर आप घर का बना हुआ खीर चूर्मा बना सकते हैं यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो हैं खीर चूर्मा बनाने की रेसिपी आप वहां से देखकर अपने घर में खीर और चूर्मा बना सकते हैं खोई या मावे की बनी मिठाईया, पेड़े, मिल्क केक, आदी, बाबा श्याम को सबसे अधिक चढ़ाय जाने वाला प्रशाद है, क्योंकि उन्हें कच्चा दूद बहुत प्रिया है, दूद से बनीवी चीजे प्रिया है, तो उनको इन प्रशाद का भो लगा सकते हैं। अधिकांश भक्त शाम बाबा मंदिर में खोई के पेड़े ही चढ़ा देते हैं, आप वो भी चढ़ा सकते हो, उसमें कोई दोर आए नहीं है। भोग अरपन कर सकते हो, हर रोज बाबा शाम को उनके पसंद का भोग लगाईए, फिर देखिए बाबा शाम आपके भंडार को ऐसा भंडार से भरेंगे कि आप भी समझनी पाएंगे कि बाबा शाम ने इतनी कृपाग ऐसे की। आपको मार्केट में मिल जाता है, वो दूद, पहला दूद जो होता है, बाबा शाम को पूजा के लिए थोड़ा सब दूद निकाल के रख दीजिए। आपके घर में पूजा स्थान होगी, बाबा शाम का चित्रिया जो भी मूर्थी होगी, उस जगे आप पूजा स्थान के लिए बाबा के लिए वो दूद निकाल के रख दीजिए। फिर देखिए, बाबा की असिन करपा आप सभी पर बनी रहेगी। तो इसी तरह की इस वीडियो को देखने के लिए आप हमारे इस चैनल पर बने रहिए और इसके बाबा शाम के भूग के वारे में अधिक सदिक लोगों को इसके वारे में बताईए, नहीं बता सकते तो कम से कम इस वीडियो को आप शेर करिए या लाइक करिए और हो सके तो कमेंट बॉक्स में आगर आपके कोई भी प्रशनी आउतर हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपको हमारे इस वीडियो को देखने के लिए जै श्रेशाम हार के सहारे की चै